हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। एक बार फिर से आप लोगों का हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, हम लोग क्लास टेंथ का सॉरी क्लास टेंथ नहीं, क्लास 11 और 12 का एक सीरीज स्टार्ट किए थे और इस सीरीज़ में हम लोग क्लास 11 और 12 के जितने भी सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके फाइनल एग्जाम में आएगा, इस बार का जो 2025 के एग्जाम में आएगा, उन सभी चीज़ों को कंप्लीट कर रहे थे। और जल्दी ही हमारी जो टीम है वो क्लास 8, 9 और 10 का भी सीरीज स्टार्ट करेगी और आप लोग का एग्जाम के लिए ज़्यादा समय अभी बचा हुआ नहीं है। आप लोग जानते हैं आप लोग के एग्जाम के मात्र अभी 2 से 3 महीने का समय बचा हुआ है। आप 3 महीना नहीं कह सकते हो, 2 महीने का टाइम आप कह सकते हो। तो आप लोग अपनी तैयारी स्टार्ट कर दीजिए। जो बच्चे पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, हम आपको बता देते हैं कि हम लोग क्लास 11 का और क्लास 12 का एक सीरीज़ स्टार्ट किया और इस सीरीज़ में हम लोग वो सारे क्वेश्चन का डिस्कशन कर रहे हैं जो आपके एग्जाम में आने वाला है। आज का जो वीडियो है वो क्लास 11 के लिए है और आज हम लोग हिस्ट्री का सेट 5 देखने वाले हैं। इससे पहले 1 से लेकर 4 सेट तक हम पहले ही अपलोड कर चुके हैं। अगर आप लोग में से नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आप चले जाइए, वहाँ पे आपको सारा वीडियो मिल जाएगा। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। फिर से बोलना चाहेंगे कि ये सारा क्वेश्चन जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्लास 11 के स्टूडेंट के लिए। तो चलिए जल्दी से इसको कंप्लीट करते हैं। <clears throat> पहले क्वेश्चन पे आते हैं। पहला क्वेश्चन है कि on the origin of species नामक पुस्तक किसने लिखी थी? आपके पास देखिए 4 ऑप्शन है। देखिए यहाँ जितना भी सवाल करा रहे हैं ठीक इसी तरह से आपके एग्जाम में क्लियरली जो है पूछा जाएगा। और आप लोग के पास ज़्यादा समय नहीं बचा हुआ है और आप लोग के बुक में से कुछ कुछ चैप्टर को रिड्यूस किया है। तो हमारी जो टीम है जो आप लोग को तैयारी करवा रही है, क्लियरली ये जो है आप लोग का न्यू पैटर्न के अकॉर्डिंग कराया जा रहा है, जो आप लोग का न्यू पैटर्न बना है उसके हिसाब से है। तो एक बार सारा क्वेश्चन को ज़रूर देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब करके आप अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करना। चलिए देखिए, और एक बात इंपॉर्टेंट है, जितना भी इसमें कराया जाता है वो सारा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट ही है, तो आप लोग अपनी नोट कॉपी में ज़रूर लिखिएगा। हमारा जो यूट्यूब चैनल है वो गारंटी लेता है कि इसमें जितना क्वेश्चन कराया जा रहा है उतना ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। इस सेट को लेकर टोटल 5 सेट हो गया है और हर सेट में 40 क्वेश्चन का डिस्कशन है, करीबन 200 क्वेश्चन के आसपास यहाँ पे है। और हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में एक सीरीज़ है जिसमें आप लोग का प्रीवियस ईयर के सेम, क्योंकि पिछले साल का और इस साल का जो पैटर्न है काफ़ी हद तक जो है एक जैसा है, क्योंकि इस बार आप लोग का जैसा पैटर्न बताया गया है पिछले साल भी वैसा ही पैटर्न था, यानी पिछले साल का पैटर्न और इस साल का पैटर्न कोई खास चेंज नहीं किया है। तो सारा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन जाता है, आप एक बार ज़रूर वहाँ से भी देख लीजिएगा।
चलिए इस वीडियो को आगे कंटिन्यू करते हैं। पहला सवाल है कि on the origin of species नामक पुस्तक किसने लिखा था? तो चार्ल्स डार्विन ने लिखा था और इस पुस्तक को प्रकाशित प्रकाशन किया गया था 1859 पे, ठीक है ना। आप पूरा डेट लिख लेना, 24 नवंबर को हुआ था 1859 में, ठीक है। आप नोट करके अलग से जरूर लिख लेना। क्वेश्चन नंबर टू पर आते हैं। लिखा है ऑस्ट्रेलोपिथिकस की खोज कब की गई थी? तो इसका आंसर है 17 जुलाई 1959, option number B. Question number three पर आते हैं। सीधे खड़े होकर चलने वाला जो मानव है उसे किस प्रजाति में रखा जाता है? तो उसे होमो एरेक्टस कहा जाता है, यानी ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका डी। क्वेश्चन नंबर फोर में आते हैं। होमो जो है लेटिन भाषा के शब्द से बना है, जिसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है आदमी। क्वेश्चन नंबर फाइव में आते हैं। विकासवाद का सिद्धांत, यानी विकासवाद के सिद्धांत की रचना किसने किया था? साफ शब्दों में समझिए कि विकासवाद का सिद्धांत किसने दिया था, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका option number B, Charles Darwin ने, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं सिक्स पे। वैज्ञानिकों के अनुसार पृथ्वी की आयु कितनी है? तो देखिए आपके पास चार ऑप्शन दिया हुआ है और इसका जो आंसर हो जाएगा आपका चार अरब सत्तर करोड़ वर्ष, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर वन। यानी वैज्ञानिक जो है ऐसा अनुमान लगाते हैं कि हमारी पृथ्वी की जो उम्र है लगभग, देखिए लगभग में है, ठीक है ना, लगभग चार अरब सत्तर करोड़ वर्ष हो चुकी है। क्वेश्चन नंबर आते हैं सेवन में, सिकंदर ने बेबीलोन को कब जीता? देखिए आपके पास चार ऑप्शन दिया हुआ है और इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, 331 ईसा पूर्व, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं। एट में क्या है कि दजला और फरात की जो नदियां हैं वो कहाँ गिरती है? तो पारस की खाड़ी में ये दोनों नदियां गिरती हैं, यानी option number C. Question number nine पर आते हैं। कीलाक्षर लिपि का विकास कब हुआ? देखिए आपके पास चार ऑप्शन है, 500 ईसा पूर्व में, 3200 ईसा पूर्व में, 2600 ईसा पूर्व में या तो 2400 ईसा पूर्व में। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका 2600 ईसा पूर्व, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं। रोमन साम्राज्य का जो है प्रसिद्ध चिकित्सक कौन था? गेलन। देखिए ये सवाल बहुत बार रिपीट किया है और हर बार रिपीट करता भी है, ठीक है ना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? गेलन। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आते हैं ग्यारह में। ग्यारह में क्या पूछा गया है कि पेपिरस कहाँ पाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर नील नदी के किनारे। एक मिनट रुकिएगा, ऑप्शन पढ़ लेते हैं। नील नदी के किनारे, टाइबर नदी के किनारे, अरब सागर के। तो इसका आंसर देखिए आपका हो जाएगा नील नदी के किनारे, ऑप्शन नंबर वन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं बारह में।
पैगंबर मोहम्मद साहब की मृत्यु कब हुई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा 632 ईसा पूर्व। ठीक है, क्वेश्चन नंबर आते हैं तेरह में, लिखा है मोहम्मद साहब की जो पत्नी है उनका क्या नाम था? खतीजा, ऑप्शन नंबर वन। अगला सवाल पे है, जरा चौदह नंबर का सवाल जो है थोड़ा अच्छे से देखिएगा, किसने दूरबीन और कुतुबनुमा का आविष्कार किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, चीनियों ने। ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर आता है पंद्रह में, पंद्रह में क्या है कि रेनर क्या है? तो कृषि योग्य भूमि को रेनर कहा जाता है। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह में आते हैं। देखिए ब्राजील है, ब्राजील होगा, ठीक है ना, आप इसे र की मात्रा दे दीजिएगा नीचे से। ब्राजील की खोज कब हुई थी? तो ब्राजील की जो खोज है वो पंद्रह सौ ईस्वी में हुआ था, यानी ऑप्शन नंबर बी। आप लोग से एक सवाल हम बोलेंगे कि ब्राजील की खोज तो पंद्रह सौ ईस्वी में हुई थी, तो इसकी खोज किया किसने था, है ना। आप इसे आप हमें कमेंट करके बताइएगा कि सर इसका आंसर क्या होगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह में, नई दुनिया की खोज किस किसने की? तो पहले ये समझिए कि नई दुनिया कहते किसे हैं। तो नई दुनिया जो है अमेरिका को कहा जाता है, है ना, नई दुनिया अमेरिका को कहा जाता है। और आप लोग जानते हैं अमेरिका की खोज किसने किया था? कोलंबस ने किया था, यानी ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी। आगे आते हैं, नई दुनिया किसे कहते हैं, जैसा ही बताएं किसको, अमेरिका को। आगे बढ़ते हैं, कोलंबस जो है अमेरिका कब पहुंचा था, यानी इससे पूछा जा रहा है कि कोलंबस ने अमेरिका की खोज कब किया था, तो इसका आंसर हो जाएगा फोर्टीन नाइन्टी टू, चौदह सौ बिरानवे। आगे बढ़ते हैं, किस देश का नाम जो है एक पेड़ के नाम पे रखा गया है? तो ब्राजील। ये इंपॉर्टेंट है, ये कई बार पूछा है, आप याद कीजिए। इससे पहले का जो सेट करा है उसमें भी हम ये सवाल जो है रिपीट किए हैं कि एक देश का नाम है जिसे पेड़ के नाम पे रखा गया है, ब्राजील, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर इक्कीस आते हैं, लिखा है किस वर्ष जो है वास्को डी गामा कालीकट यानी कि मौजूदा समय में कलकत्ता, है ना, कब पहुंचा था? तो चौदह सौ अंठानवे, ऑप्शन नंबर डी। क्वेश्चन आते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर बाईस पे आते हैं, बैंक ऑफ इंग्लैंड की जो स्थापना है वो कब हुआ था? तो इसका जो स्थापना सिक्सटीन सॉरी सिक्सटीन नाइन्टी फोर में हुआ था। आप पूरा डेट लिखिएगा ट्वेंटी सेवन जुलाई, ट्वेंटी सेवन जुलाई सिक्सटीन नाइन्टी फोर में, यानी ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका वन। आगे आते हैं, देखिए क्वेश्चन नंबर तेईस जो है थोड़ा सा मिसप्रिंट है, इसमें सवाल को इस तरह से है, बारूद का आविष्कार सर्वप्रथम। ये दो सवाल था यहाँ पे, दो सवाल क्या है कि बारूद का आविष्कार पूछा गया है, उसके बाद भाप इंजन का आविष्कार। तो इधर समझिएगा, भाप इंजन का जो आविष्कार है वो जेम्स वाट ने किया था और बारूद का जो आविष्कार है वो चीनियों के द्वारा किया गया था नौवीं शताब्दी में। ये आप याद रखिएगा, बारूद का जो आविष्कार है वो चीनियों के द्वारा किया गया था नौवीं शताब्दी में, जबकि भाप इंजन का आविष्कार जो है जेम्स वाट ने किया था। ठीक है, आगे बढ़े, क्वेश्चन नंबर आते हैं चौबीस में, सर्वप्रथम राष्ट्रीय बैंक की स्थापना कहाँ हुई थी? तो इंग्लैंड में हुआ था, जैसे अभी बताएं। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पच्चीस पे आते हैं, 25 में क्या है कि द लास्ट सपर की रचना किसने किया था? एक सेकेंड रुक जाइए, हाँ ठीक है। द लास्ट सपर की रचना किसने किया था? तो इसका आंसर है Leonardo sorry Leonardo da Vinci, option number D, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर आते हैं 26 पे, अमेरिका में गृह युद्ध जो है वो कब आरंभ हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका 12 अप्रैल 1861, यानी ऑप्शन नंबर 1, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, टोक्यो का पुराना नाम क्या था? तो टोक्यो का जो सबसे पहला नाम था वो, मैंने पुराना नाम जो है वो क्योटो था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पूछा है कि डाइट किसे कहा जाता है? तो डाइट जो है वो जर्म जापानी का जो संसद है उन्हें डाइट के नाम से जाना जाता है, यानी ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं, चीनी क्रांति कब हुई? तो अब इस सवाल को देखिए, मिसप्रिंट है, यहाँ ऑप्शन में दिया नहीं है, है ना, ऑप्शन में नाम दे दिया है, थाईलैंड है, सियाम है, मलाया है और हॉलैंड है। तो चीनी क्रांति कब हुई? तो इसका कोई डेट होना चाहिए, तो इसका आप डेट याद रखिएगा 1911, है ना। चीनी क्रांति कब हुआ था? 1911 में आपका चीनी क्रांति हुआ था, याद रहेगा 1911। तो 1911 में क्या है, चीनी क्रांति हुआ था। ये ऑप्शन किसी और क्वेश्चन का जो है वो सेट हो गया है, तो 1911, ठीक है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, चलिए क्वेश्चन नंबर आते हैं 30 पे। आप लोग से एक बात और कहना चाह रहे हैं, जैसा आप जानते हैं कि जितना भी सेट हम आप लोगों को कराए हैं उसमें से एक सवाल जो है आप लोग को कमेंट के लिए हम छोड़ते हैं, और आप लोग से ये रिक्वेस्ट भी करते हैं कि प्लीज़ जो कमेंट के लिए छोड़ा गया आप उसे कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए। तो इस सेट के लिए हम ये वाला सवाल को जो है कमेंट के लिए छोड़ रहे हैं, मोहम्मद पैगंबर द्वारा इस्लाम धर्म की स्थापना जो है कब किया गया था? 5वीं सदी में, 6ठी सदी में, या 7वीं में, कि 8वीं में? तो आपके पास जो है चार ऑप्शन है, आप चारों कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आते हैं 31 पे लिखा है, मक्का से मदीना को पैगंबर साहब का जो प्रस्थान था उसे क्या कहा जाता है? उसे हिजरा कहा जाता है, हिजरा या हिजायत, है ना। ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा हिजरा। आगे बढ़ते हैं, मुस्लिम पंचांग का जो प्रथम वर्ष है वो कब माना जाता है? तो 622 में। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 33, नई फारसी कविता का जो जनक है किसे माना जाता है? रुदकी को, ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर आते हैं आपका 34 पे, अल्टामिरा का जो गुफा है वो किस देश में पाया जाता है? तो स्पेन में है, ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी। 35 में आते हैं, रोमन साम्राज्य में सॉलिडस सॉलिडस का क्या मतलब होता है? तो इसका मतलब होता है सोने के सिक्के, ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते हैं, अगस्टस का पहला नाम क्या था? तो इसका नाम था Octavium, option number C. Question number आते हैं थर्टी सेवन पे, मेसोपोटामिया की सभ्यता जानी जाती है तो समृद्ध तथा शहरी जीवन के लिए, विकास और समृद्ध साहित्य के लिए, गणित और खगोल विज्ञान के लिए, तो तीनों में हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर डी इनमें से सभी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आते हैं थर्टी एट पे, लिखा है बेबीलोन मेसोपोटामिया का महत्वपूर्ण शहर कब बना था? तो दो हज़ार ईसा पूर्व के बाद। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन पर आते हैं, मेसोपोटामिया में पुर सॉरी पुरातत्विक खोज का प्रारंभ जो है वो कब हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा अठारह सौ चालीस के दशक के बाद, यानी ऑप्शन नंबर वन। ठीक है, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? वन। आगे आते हैं, आज का ये अंतिम सवाल है और हिस्ट्री का ये अंतिम सवाल होगा। और जैसे ही गवर्नमेंट का ऑफिशियल जो मॉडल पेपर है जब वो आ जाएगा तो हम आप लोगों को मॉडल पेपर कराना स्टार्ट कर देंगे। लेकिन याद रखिए, अगर आप इतना कंप्लीट करके रखते हैं तो इस चीज़ का श्योरिटी रखिए कि सवाल जो है वो यहीं से पूछा जाएगा। हम फिर से बोलना चाहते हैं, जितना हम आप लोग को करवाए हैं इससे बाहर आपके एग्जाम में नहीं पूछेगा। जैसे ही मॉडल पेपर आएगा बेशक एक बार मिला लीजिएगा। तो आप लोग की बेस्ट तैयारी के लिए हमारा चैनल खड़ा है, आप एक बार विश्वास करके हमारे चैनल के साथ जरूर जाइए ताकि आप लोग का रिजल्ट जो है वो बेस्ट हो जाए। अंतिम सवाल को देखते हैं, पैगंबर मोहम्मद ने प्रथम जो है सार्वजनिक उपदेश कहाँ पर सॉरी कब दिया था? तो इसका आंसर हो जाएगा छः सौ बारह, ऑप्शन नंबर बी। तो कुल मिलाकर जो है हम लोग हिस्ट्री का पांच सेट क्लियर किए हैं जो कि दो सौ क्वेश्चन है और प्रीवियस ईयर में भी लगभग दो सौ क्वेश्चन आप लोग को वहाँ पे कराया गया है और आप लोग के एग्जाम में इससे बाहर नहीं पूछा जाएगा, इस चीज़ की श्योरिटी रखिए। लगभग पचानवे परसेंट क्वेश्चन जो है आपका यहीं से मिल जाएगा। अगली क्लास में हम लोग दूसरे सब्जेक्ट के बारे में सीरीज़ लेकर चलेंगे। तो फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो में। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारा यह प्रयास कैसा लग रहा है। तो बेशक आप पढ़ाई में जुट जाइए क्योंकि आपके पास समय नहीं है। फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।